हे गाइस, कैसे हो यार? आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं binomo के बारे में। अगर आप binomo में ट्रेडिंग करते हैं और आपको हो रहा है बार बार लॉस और आपको नहीं पता है कि कैसे ट्रेडिंग करना चाहिए, कहाँ पे ट्रेडिंग करना चाहिए, तो मैं आज आप सभी को बताने वाला binomo का एक वर्किंग स्ट्रेटजी जिससे आप जाकर कॉपी कर सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। और आपको कैसे ट्रेडिंग करना चाहिए सब कुछ इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला, वीडियो पूरी एंड तक दिखेगा। और मैं आपसे से रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल पर न्यू आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे आने वाली और भी नई नई वीडियो आप लोगों को हमेशा देखने को मिल सके। साथ ही साथ आप भी जाकर ज्वाइन कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल, जो भी ट्रेडिंग की नई नई अपडेट रहता है हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलता रहता है। और अगर आप एक न्यू यूजर हैं तो मैं इस एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दे दिया हूँ, लिंक से अपना साइन अप कर सकते हैं अगर आप एक न्यू यूजर हैं। तो चलते हैं, बात करते हैं कि binomo में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आपको कैसे ट्रेडिंग करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पे प्रॉफिट कैसे बना सकते हैं। तो जैसे अपना binomo अपना ओपन कर लेंगे तो आप सभी के सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दिखाई देगा आपके सामने ऐसा नॉर्मल यहाँ पे ग्राफ दिखाई देगा, ठीक है। आप यहाँ पे ऐसा अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, इस ग्राफ पे, ठीक है, इस चार्ट टाइप पे, तो आपको हमेशा लॉस ही होगा, ठीक है। यहाँ पे जो अभी जो चार्ट टाइप चल रहा है ये एक लाइन है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा चार्ट टाइप, यहाँ पे आपको दिखाई देगा माउंटेन दिखाई देगा, लाइन दिखाई देगा, कैंडल दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे चूज कर लीजिए पहले तो कैंडल, ठीक है, कैंडल चूज कर लीजिएगा। कैंडल चूज करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा टाइम फ्रेम, हर एक कैंडल की अलग अलग टाइमिंग होती है। फाइव सेकंड से लेकर वन डे का यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, हर एक टाइमिंग अलग अलग है। अगर आप यहाँ पे वन मिनट क्लिक कर देते हैं, वन मिनट में एक कैंडल बनेगा, ठीक है। जितनी मिनट बीतती जाएगी उतनी मिनट में एक कैंडल बनता चला जाएगा। मतलब क्या है, एक कैंडल की टाइमिंग वन मिनट है। अगर आप यहाँ पे टाइमिंग चेंज कर देते हैं, अगर आप यहाँ पे फाइव मिनट कर देते हैं तो वन कैंडल का टाइमिंग फाइव मिनट हो जाएगा, ठीक है। तो आप एक बिगिनर हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप पहले कैंडल बारे में समझ लीजिए, तब आप अच्छे खासे प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो अभी आप सब देख सकते हैं एक कैंडल दो कैंडल, मतलब क्या है, लगातार दो कैंडल यहाँ पे क्या है रेड की तरफ जा रहा है। मतलब क्या है, एक कैंडल बेच चुका है पाँच मिनट और दूसरा जो पाँच मिनट अभी चल रहा है वो अभी रेड बन रहा है। मतलब क्या है, टोटल पाँच मिनट बीत चुका है और जो चल रहा है मार्केट, मतलब क्या टोटल दस मिनट से क्या है मार्केट डाउन की तरफ जा रहा है। तो आपको कहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, डाउन की तरफ ट्रेडिंग करना चाहिए। पहले भी यहाँ पे क्या करना है, लॉन्ग टाइम अगर आप ट्रेड करते हैं तो अगर आप यहाँ पे वन मिनट पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट के डाउन तरफ जा रहा है। तो आपको कहाँ पे ट्रेडिंग करना चाहिए, डाउन की तरफ ट्रेडिंग करना चाहिए। तो अब यहाँ पे ट्रेड लेने से क्या करना, करने से पहले यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको बहुत सारे इंडिकेटर दिखाई देगा। आप कोई भी जाकर इंडिकेटर चूज कर सकते हैं, लेकिन मैं सबसे बेस्ट इंडिकेटर बताना चाहता हूँ, सबसे बेस्ट है बोलिंजर बैंड। अगर आप एक बिगिनर है तो आप यहाँ पे कुछ भी पीरियड टाइम वगैरह चेंज मत करिए, ड्यूरेशन वगैरह आप डायरेक्ट अप्लाई कर लीजिए, ठीक है, ऑटो रखिएगा। और फिर दोबारा आ जाइए, आपको और भी इंडिकेटर दिखाई देगा, आप फ्रैक्टल यूज़ कर लीजिए और यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं सीसीआई, ठीक है। आप यहाँ पे बस इतना इंडिकेटर चूज कर रख लीजिए। और इंडिकेटर क्या होता है, इंडिकेट करता है, कुछ सेकंड पहले ही बता देता है कि मार्केट कहाँ पे जाएगा। मतलब क्या है, मार्केट अगर अप की तरफ उठना रहेगा, मतलब क्या ऊपर जाना रहेगा, तो ये जो इंडिकेटर पहले ही ऊपर जाना स्टार्ट कर देगा। तो इंडिकेटर क्या है, इंडिकेट करता है कि मार्केट कहाँ पे जाएगा। आपको एक बेस्ट स्टडीज बनाना होता है, बनाने के बाद यहाँ पे आपको ट्रेडिंग करना होता है। तो अभी थोड़ी जानकारी दे देते हैं ये वर्क कैसे करता है। तो अभी आप सब देख सकते हैं यहाँ पे व्हाइट कलर की यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा है बीच में ग्राफ थ्री लाइन दिखाई दे रहा है, ठीक है। थ्री मतलब यहाँ पे ग्राफ चलते हुए दिखाई दे रहा है। और एक दो तीन, अब बीच वाला लाइन यहाँ दिखाई दे रहा है, बीच वाला। अगर कैंडल बीच वाला लाइन को क्रॉस करके, ठीक है, नीचे की तरफ आ जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं येलो लाइन जो दिखाई दे रहा है ऊपर वाला, इसके नीचे से यहाँ से मार्केट क्या है, बीच वाले लाइन को क्रॉस करके नीचे की तरफ आ गया। आने के बाद क्या है, ये इसी दोनों के बीच में up down up down up down कर रहा है, तो मतलब क्या है, मार्केट डाउन की तरफ है। आपको जब भी ट्रेडिंग करना चाहिए डाउन की तरफ करना चाहिए। अगर यही कैंडल बीच वाले लाइन को क्रॉस करके ऊपर तक चला जाता है, बीच वाले ऊपर के बीच में अप डाउन अप डाउन कर रहा है, तो जब भी आपको ट्रेड लेना चाहिए अप की तरफ ट्रेड लेना चाहिए, आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे रहा है सीसीआई दिखाई दे रहा है, जो कि आप देख सकते हैं एक लाइन दो लाइन दिखाई दे रहा है, बीच में व्हाइट कलर का यहाँ पे ग्राफ चल रहा है, ठीक है। अगर ये वाला व्हाइट वाला ग्राफ नीचे वाले लाइन को ज़्यादा टच कर रहा है, नीचे तरफ जा रहा है, समझ लीजिए मार्केट के डाउन तरफ रहेगा, आपको जब भी ट्रेड करना चाहिए डाउन तरफ करना चाहिए। अगर यही चीज़ यही वाला जो है, जो नीचे वाला जो है दिखाई दे रहा है, जो कि ग्राफ व्हाइट वाला, अगर ऊपर तरफ जा रहा है, ठीक है, और ऊपर ही अप डाउन अप डाउन कर रहा है, तो आपको जब भी ट्रेड करना चाहिए अप की तरफ ट्रेड करना चाहिए। तो अभी आप सब देख सकते हैं कैंडल उठ रहा है, ठीक है, अप की तरफ, तो आपको यहाँ पे कहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, यहाँ पे ट्रेड करना चाहिए अप की तरफ, ठीक है। ट्रेड लेने के लिए क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा, पहले तो यहाँ पे एक चीज़ और जानकारी देता है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है तीर जैसा यहाँ पे येलो कलर दिखाई दे रहा है, ये क्या है, ये फ्रैक्टल है। अगर तीर ऊपर की तरफ बन रहा है तो समझ लीजिए मार्केट क्या है, डाउन तरफ जाएगा कैंडल, और अगर नीचे की तरफ यहाँ पे बन रहा है तीर का मतलब एरो बन रहा है, तो समझ लीजिए क्या है, कैंडल अप की तरफ जाएगा। आपको जब भी ट्रेड लेना चाहिए अप की तरफ ट्रेड लेना चाहिए। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे ट्रेडिंग का अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। बात क्या है यहाँ पे ट्रेडिंग करने की, तो यहाँ पे आप सभी को दिखाई देगा बहुत सारे एसेट दिखाई देगा। जिस भी एसेट में आपको ट्रेड करना अपना एसेट चूज कर लीजिएगा। चूज करने वाले यहाँ पे आप लोग पहले परफॉर्मेंस चेक करना है, ठीक है, ऐसे डायरेक्ट ट्रेडिंग नहीं करना है तो आप यहाँ पे लॉस में ज़्यादा ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको पहले चेक कर लेना है कहाँ किसका बढ़िया मतलब ग्राफ चल रहा है लगातार। तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये ग्राफ जो कि अभी मैंने ओपन किया है, जी मतलब D J I U S D T, ठीक है, यू एस डी। तो मैंने यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे मैं ट्रेड लूँगा तो मैं यहाँ पे टाइम चूज़ कर लिया हूँ, और मैं यहाँ पे क्या करूँ, मैं यहाँ पे ट्रेड लूँगा तो मैं यहाँ पे अमाउंट बढ़ा देता हूँ, दस हज़ार अमाउंट कर देते हैं, और यहाँ पे मैं ट्रेड ले लेता हूँ। तो अभी आप सब देख सकते हैं दस हज़ार अमाउंट का मैंने यहाँ पे लाइव आप सभी के सामने ट्रेड ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने क्यों लिया है, ठीक है, आगे आगे चल के मैं आप सबको बता देता हूँ। अभी आप सब देख सकते हैं सीसीआई क्या है, मार्केट क्या है, सीसीआई बता रहा है कि मार्केट डाउन तरफ जाएगा। आप ट्रेड मतलब क्या है, मतलब ग्राफ डाउन तरफ जा रहा है, तो आपको ट्रेड लेना चाहिए, डाउन तरफ लेना चाहिए। कैंडल लगातार नीचे की तरफ चल रहा है तो मैंने यहाँ पे ट्रेड डाउन की तरफ लिया है, और बीच वाले लाइन को क्रॉस कर बोलिंजर बैंड को बीच वाले लाइन को और बीच वाले लाइन को क्रॉस कर, कर और नीचे वाले लाइन दोनों के बीच में यहाँ पे ये ग्राफ चल रहा है कैंडल, तो मतलब क्या ट्रेड डाउन की तरफ लेना चाहिए। और बात किया यहाँ पे फ्रैक्टल, तो फ्रैक्टल की यहाँ पे जो तीर है ऊपर की तरफ बना है तो लगातार मार्केट डाउन की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे क्या है, ट्रेड जब भी लेना चाहिए डाउन की तरफ लेना चाहिए, अच्छा खासा प्रॉफिट बनेगा। और जो भी आप यहाँ पे ट्रेड लिए रहेंगे यहाँ पे आप सभी को हिस्ट्री में दिखाई देगा, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे मेरा हिस्ट्री पूरा चल रहा है, अभी इक्यावन सेकंड बचे हैं, पचास सेकंड देखते हैं यहाँ पे मेरा ट्रेड विन होता है कि लॉस होता है। ठीक है, मैं एक चीज़ और जानकारी दे देता हूँ, ऐसा मत सोचिए कि आप हर एक ट्रेड विन करेंगे। दस में से अगर आप छः ट्रेड सात ट्रेड विन करते हैं, ठीक है, तो आप मतलब क्या प्रॉफिट में रहेंगे। ये मत सोचिए कि आप दस के दसों में से दस के दसों ट्रेड विन करेंगे, कभी भी ऐसा नहीं होता है। अच्छे से अच्छे ट्रेडर भी हैं वो भी लॉस करते हैं। ठीक है, तो आप इतना ध्यान रखिए, एक एवरेज निकालिए कि अगर आप हम दस हज़ार के ट्रेड से मतलब एक ट्रेड दस हज़ार कर रहे हैं तो हर एक ट्रेड यहाँ पे दस हज़ार अमाउंट का ट्रेड करना है। ऐसा नहीं कि एक ट्रेड आप पाँच हज़ार करिए, एक दस हज़ार करिए, ऐसे आप लॉस में रहेंगे। आपको हर एक ट्रेड यहाँ पे क्या करना है, दस हज़ार या एक हज़ार अमाउंट का लगातार हर एक ट्रेड करना है। लगातार दस ट्रेड लिए हैं एक एक हज़ार का, तो क्या है अगर आप छः विन किए हैं चार लॉस किए हैं तो आप तब भी एक हज़ार पर प्रॉफिट में रहेंगे। आप इससे कैलकुलेटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ट्रेड चल रहा है, देखते हैं कितना सेकंड बचा है। तो अभी आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे ट्रेड विन कर लिया हूँ। तो यहाँ पे क्या इस प्रकार से आप यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। आपको बस इतना ध्यान रखना है, मार्केट क्या है लगातार डाउन जाता हुआ अगर आपको दिखाई दे उसमें आपको ट्रेड लेना है। अगर मार्केट लगातार आपकी तरफ जा रहा है तो उसमें आपको ट्रेड लेना है। ऐसा नहीं कि एक कैंडल आपकी तरफ जा रहा है, दो कैंडल डाउन तरफ आ रहा है, फिर दो कैंडल आपकी तरफ जा रहा है, एक कैंडल डाउन तरफ आ रहा है। अगर क्या है मार्केट स्टेबल चल रहा है उसमें आपको ट्रेड लेने नहीं लेना है। लगातार ग्राफ डाउन की तरफ आ रहा है उसमें आपको ट्रेड लेना है डाउन की तरफ। अगर लगातार ग्राफ आपकी तरफ जा रहा है तो आपको ट्रेड कहाँ पे लेना है, आपकी तरफ लेना है। बस आपको अच्छे से समझना है कि मार्केट कहाँ पे जाना है। सही टाइम पे सही ट्रेड करेंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। और जो भी अपना अमाउंट रखिएगा फिक्स रखिएगा। अगर आप एक हज़ार रुपीज़ का ट्रेड कर रहे हैं तो हर एक ट्रेड यहाँ पे एक हज़ार का रखिएगा। ऐसा नहीं कि दस हज़ार ट्रेड ले लीजिए फिर आप पाँच हज़ार ट्रेड ले लेंगे तो आप यहाँ पे हमेशा लॉस में रहेंगे। आपको हर एक ट्रेड एक फिक्स अमाउंट से करना है। तो आप समझ गए, Binomo में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इस प्रकार आप ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। और मैं इस एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दे दिया हूँ, लिंक से अपना साइन अप कर सकते हैं अगर आप एक न्यू यूजर हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऑल the best.